Welcome and good evening. मैं हूं अनीस फ़ारूकी, प्राइम टाइम की एक एपिसोड लेकर, एक ख़ास शो लेकर आज मैं TAG TV के स्टूडियोज़ में मौजूद हूं। कोरोना के एस ओ पीज़ पे अमल करते हुए, सोशल डिस्टेंस को मेंटेन करते हुए और तमाम हिफाजती एहतियाती तदाबीर को मद्देनज़र रखने के बाद आज से स्टूडियो में हम मौजूद हैं और वन ऑन वन गुफ्तगू करेंगे ताहिर असलम गोरा साहब के साथ। वो भी इसी एस ओ पीज़ को मद्देनज़र रखते हुए, तमाम एहतियात को का ख्याल रखते हुए हमारे साथ मौजूद हैं। उनको welcome करते हैं। ताहिर असलम गोरा साहब, कैसे हैं आप?
Thank you जी, बहुत शुक्रिया। बस ज़िंदगी रवां दवां है और हम दुआ गो हैं कि हम सब भी और हमारे व्यूअर्स भी जहाँ कहीं दुनिया भर में वो बसते हैं, खैर खैर खैरियत से रहें और स्टे सेफ रहें according to their own government's instructions, जी।
जी, जी, guidelines जो हैं। और हम भी मतलब मेंटेन किया इसको हमने तीन चार महीने, जब तक कि स्टेज टू में हमारा ये सूबा अंटारियो शामिल नहीं हो गया, हमने स्टूडियो की ताला नहीं खोला और उसको मेंटेन रखा, वर्क फ्रॉम होम रखा, रिमोट स्टूडियोज़ हमने बनाए, अपने remote satellite video links develop किया आपने, और लेकिन सिलसिला जारी रहा क्योंकि मीडिया का काम तो रुक नहीं सकता,
यस, रुक नहीं सकता। लेकिन ये बात तय है कि हम अभी भी फुल टाइम और फुल फोर्स के साथ नहीं हैं जब तक और हालात बेहतर ना हो।
नहीं कर रहे जी, जी। लेकिन हम जो भी महदूद उसमें कर सकते हैं उसको कर रहे हैं, और जो मज़ा आमने सामने बैठ के गुफ्तगू का आता है वो तो हमारे व्यूअर्स उसको बहुत मिस कर रहे थे कि ताहिर असलम गोरा साहब के साथ कब बैठेंगे आप।
बिल्कुल।
तो आज हम बैठ गए, आप हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। बहुत सारी बातें हो रही हैं। आज हम बात करते हैं जहां हम रहते हैं नॉर्थ अमेरिका में। ताहिर असलम गोरा साहब, एक सियाह फाम शख्स को ब्रूटैलिटी के साथ एक पुलिस ऑफिसर ने वहाँ पे सड़क पे उसका गला घोंट के उसको मार दिया, जिस पे एक तूफ़ान बपा हो गया, जिस पे दुनिया, अमेरिका की दुनिया जो है वो बेचैन हो गई और वो सड़कों पे निकल आई, हंगामे फूट पड़े, लोग प्रोटेस्ट करने लग गए। और मैं समझता हूँ हम, मुझ समेत आपका भी दिल दुखा होगा एक इंसानी जान का इस तरह से ब्रूटैलिटी के साथ ज़ाया होने पर। तो एक तो इसका ये पहलू है। दूसरा पहलू ये है कि फिर वो जो प्रोटेस्ट का एक ना रुकने वाला सिलसिला अमेरिका में फैल गया कोरोना के होते हुए भी, ये भी एक सवालिया निशान है, और वो जो रंग इख्तियार कर गया वो भी एक सवालिया निशान है। मुझे ये बड़ा जर्नलिस्टिक पॉइंट से जब इन्वेस्टिगेट करते हैं तो कई जगहों पे जब एहतजाज होते हैं तो वो हाईजेक होते हुए दिखाई दिए जाते हैं। इस पर मैं बात करूँगा जब कम कनाडा में एक एहतजाज की जो बात हुई थी, एजाज़ चौधरी साहब की जो पुलिस ब्रूटैलिटी हुई है उस पर भी और इस पर भी, लेकिन हम पहले अमेरिका को टच करते हैं कि सड़कों पे जो आपने मनाजिर देखे, लोग बिफर गए और फिर वो क्या रंग इख्तियार कर गया। आप एक गहरी नज़र रखते हैं, क्या आप इसके पीछे क्या देख रहे हैं?
देखिए, 25 मई को जॉर्ज फ्लॉयड को जिस ज़ालमाना तरीके से और अहमकाना तरीके से एक पुलिस अफसर ने डायरेक्ट जिसका नाम था उसने उनको हलाक किया अपने घुटनों को उनके गले के ऊपर रख कर।
जी। रख कर बिल्कुल।
वो बिलाशुबा दिल दहला देने वाला मंजर था और उस पर रिएक्शन जो था वो बनता था।
बनता भी था, आया भी है।
लेकिन जो आपने अभी बात की कि बहुत सारे जो प्रोटेस्ट दुनिया में होते हैं वो हाईजैक होते हैं, ये प्रोटेस्ट तो फिर लूट मार, आतिश ज़दगी और लाकानूनियत की इंतहा पर जा पहुंचा।
जी।
और अब सूरत हाल ये है कि फ्रैंकली हमें डिबेट्स को देखना है, बहुत कैंडिडली देखना है कि जैसे ब्लैक लाइव्स मैटर ये एक बड़ा ही जस्टिफाइड हैशटैग लोगो है, स्लोगन है, ये हम तस्लीम करते हैं।
जी।
लेकिन अब यूँ लगता है कि जैसे ब्लैक लाइव्स मैटर एक ख़ुद से एक पॉलिटिकल मूवमेंट बन गई है और उसका पूरे का पूरा जोर जो है वो सदर ट्रंप के ख़िलाफ़ चला गया है।
ठीक है, ठीक है।
उनके साथ जो रेडिकल लेफ्ट हैं, एंटीफा वाले और भी दूसरे बहुत सारे ग्रोह, वो सब शामिल हो गए।
जी।
अब आप देख रहे हैं कि किस तरह मुजस्मे गिराए जा रहे हैं।
ठीक।
वो मुझे जो फैज़ की एक लाइन याद आ रही है, बुत गिराए जाएंगे। अच्छा, वो वो सारे का सारा जो जज्बाती क्राउड है ना, वो कॉन्टेक्स्ट को समझे बगैर किए चले जा रहा है।
तख्त उछाले जाएंगे। जी।
अब देखिए इब्राहिम लिंकन जो है, अब इब्राहिम लिंकन की अपनी जो स्ट्रगल है सिविल वॉर और उस सारे कॉन्टेक्स्ट में इंसानी हकूक़ की, आप उनके भी गिरा रहे हैं।
हम्म हम्म। जी। इंसानी हकूक़ की और हाँ।
अच्छा, फिर ये है कि जी ये लोग चूँकि इनमें से बहुत सारे लोग थे ये स्लेवरी के भी हामी थे, हामी कुछ थे भी, I understand, जिनके बुत गिराए जा रहे हैं, लेकिन सवाल ये है कि वो अब उनको उनके कॉन्टेक्स्ट में देखें।
जी।
अब हुकूमतों ने, जो आज की अमरीकी हुकूमत है, उन्होंने कई दहाइयों से स्लेवरी ख़त्म कर दी, ठीक है।
ख़त्म हुई हुई है, एक इंसानी मसावत का निज़ाम है वहाँ पे।
अब वो जो सिस्टेमिक रेसिज्म की बात कर रहे हैं, सिस्टेमिक रेसिज्म मुकम्मल तौर पर गई नहीं अमेरिका में, ये मैं भी समझता हूँ, लेकिन ये जो सिस्टेमिक रेसिज्म की बात करने वाले हैं, इनसे सवाल ये कि इनकी अपनी कम्युनिटीज़ के अंदर कितनी खौफनाक रेसिज्म है, इनकी अपनी कम्युनिटीज़ के अंदर कितनी खौफनाक सिस्टेमिक रेसिज्म है, उसको तो साथ एड्रेस करें ना।
बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। ठीक है। हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, अगर ये बात करते हैं जी कि पुलिस में ये है कि पुलिस टारगेट करती है, पहली बात ये कि अमेरिका की बहुत सारी रियासतों की पुलिस जो है वो अब ब्लैक अमेरिकन्स पर मुश्तमिल है, मिक्स है, ठीक है।
जी, मिक्स कम्युनिटीज़ से हाँ हाँ हम्म
तो फिर आप किससे पूछना चाहते हैं कि ये ये जो सुपरिटेंडेंट पुलिस हैं, बहुत सारे शहर ऐसे हैं अमेरिका के जिनके मेयर, इंक्लूडिंग वाशिंगटन डीसी की मेयर जो हैं वो खुद ब्लैक अमेरिकन है, तो किससे आप फिर ये सवाल कर रहे हैं?
जी।
आप अपनी ही ब्लैक कम्युनिटी से सवाल कर रहे हैं या फिर ये वाइट से कर रहे हैं, बज़ाहिर तो ये वाइट से कर रहे हैं ना।
जी। बिल्कुल।
अच्छा, ये फिर ब्लैक लाइव्स मैटर वाले लोग सिर्फ नहीं रहे, ये सारे अनार्किस्ट और सारे आगे, और अब ये मामला आ गया कि इंटरनेशनल फोर्सेस भी पीछे इनके खड़ी हो गई हैं।
जी। वही मैं उस तरफ आना चाह रहा था कि ये कोई चैरिटेबल काम तो हो नहीं रहा है, लेकिन इसमें जो मनी पावर हो रही है, जो इसमें फंडिंग आना शुरू हो गई है, मिलियंस ऑफ डॉलर आना शुरू हो गए हैं, ये किस ज़ुमरे में जा रहे हैं?
ठीक है, एब्सोल्युटली नहीं हो रहा,
क्योंकि ये जितनी मुतहर्रिक, जितनी मुनज़्ज़म और जितनी फ़आल दिखाई दे रही है, असल मुद्दे से हट गई है। असल मुद्दा तो एक लोकल पुलिस का था, स्टेट की एक पुलिस का था, और उससे ये इसको नेशनल पॉलिटिक्स से जोड़ रहे हैं। तो दैट मीन्स कि इनका कोई हिडन एजेंडा है, इसके पीछे पैसा लग रहा है और इसके पीछे शायद आने वाले इलेक्शंस टारगेट किए जा रहे हैं।
नहीं शायद नहीं, इलेक्शन तो पक्का टारगेट है ना, पक्का टारगेट है।
पक्का टारगेट है।
अभी जो खबरें आ रही हैं वो ये भी हैं कि वेनेजुएला एलेजली भी ये पैसा लगा रहा है। अच्छा, वेनेजुएला के हामी लोगों का ये कहना होता है कि जब वेनेजुएला में या साउथ अमेरिका के कुछ मुल्कों में प्रोटेस्ट उनकी हुकूमतों के ख़िलाफ़ होते हैं तो ज़ाहिर अमेरिका उनके पीछे होता है।
जी जी जी।
तो हाँ, इसमें क्या मुखालफत है कि हम अगर ऐसा करें,
ठीक है।
लेकिन उनके ये जो प्रोटेस्ट होते हैं सिर्फ अमेरिका मुखालिफ नहीं हो वो हैं ये जो लोग कर रहे हैं, ये बेसिक टारगेट जो है ना वो सदर ट्रंप
अच्छा। जी जी। जी। ठीक है।
को अगली बार री इलेक्ट ना होने देना है।
ठीक है।
तो ये सारे का सारा इनका मसला है। तो इस सारी सूरत हाल में मैं ये समझ रहा हूँ कि वो भी है। फिर ऑफ कोर्स चाइना के billions and billions dollar, almost मैं ये कहूँगा close to a trillion dollar trade deal में अमेरिका के साथ अब स्टेक पर हैं।
ठीक है ठीक है।
अमेरिका किसी अमेरिका में चाइना किसी सूरत भी नहीं चाहेगा कि सदर ट्रंप री इलेक्ट हों।
बिल्कुल ठीक बिल्कुल ठीक।
वो भी चाइनीज़ भी चाहेंगे कि इधर उधर से मुख्तलिफ हाथों को मदद करके वो।
जहाँ इस्तेमाल किया जा सकता है करें।
फिर आप अनीस साहब ये भी देखें कि सदर ट्रंप जब से प्रेसिडेंट बने हैं, अब तो इलेक्शन अब सर पे आया ना, जब से ये प्रेसिडेंट बने हैं तब से इनको हार्ड टाइम दिया जा रहा है।
जी।
मैंने अमेरिका की हिस्ट्री में किसी प्रेसिडेंट को उनके टेन्योर के दौरान इतना टफ टाइम मिलते नहीं देखा।
इतना मुश्किल टाइम किसी को जी।
भाई इलेक्शन के दिनों के आसपास तो बात समझ आती है, जब जब आप प्रेसिडेंट रहे वो इम्पीचमेंट तक को सरवाइव किया आदमी क्या
बल्कि हाँ बिल्कुल बिल्कुल। देकर गए वहाँ। हाँ अब ये देखें कि मतलब हमने अमेरिका की तारीख़ में आज तक ये नहीं देखा कि आ, किसी मौजूदा सदर को साबिका सदर ने जो कि जा चुके हैं आ, इतना अग्रेसिवली उनको अटैक किया हो, जिस तरह सदर ओबामा ने आ, जो साबिक थे उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप के लिए मैदान में आए और उनको एक तरह का कोल्ड शोल्डर दिया, एक हेट का सा तासुर पेश किया। ये ऐसा कभी नहीं हुआ था। आ, तो इसका मतलब ये है कि इसे वन मैन स्पेसिफिक एजेंडा कि डोनाल्ड ट्रंप हमारी रास्ते का की रुकावट है, इसको हटाया जाए। अच्छा, आपने कहा कि ट्रेड अब चाइना के साथ वाबस्ता है तो वो तो ज़ाहिर है वेनेजुएला है और और भी जो वो ताकतें हैं जो ट्रंप को पसंद नहीं करती, तो बेसिकली ये ट्रंप स्पेसिफिक प्रोटेस्ट में शामिल हो गया, तो यानी कि एजेंडा बदल गया ना फिर।
बिल्कुल ऐसा ही हुआ। और ये एजेंडा मुकम्मल तौर पर, आप ट्विटर पे चले जाएं, ट्विटर पे आपको ब्लैक लाइव्स मैटर के कुछ लीडर और बहुत सारे जो एक्टिविस्ट हैं वो सदर ट्रंप के ख़िलाफ़ जिस तरह की लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे हैं।
हम्म हम्म जी जी जी।
अच्छा, ये एक अलग बात है कि सदर ट्रंप भी बड़ी खौफनाक और एग्रेसिव लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं।
ठीक है,
मतलब ऐसा कभी आपने, मैंने और दुनिया ने अमेरिका की तारीख में ऐसा प्रेसिडेंट भी नहीं देखा।
अमेरिका की तारीख में नहीं हुआ। जी जी जी।
सबसे बड़ा जो फैक्टर है कि अमेरिका का जो मीडिया है, सवाए फॉक्स न्यूज़ चैनल के, सारे के सारे सदर ट्रंप के ख़िलाफ़ पार्टी बन गए हैं।
जी, हाँ, जी, वो पाकिस्तानी मीडिया हो गए।
वो मीडिया नहीं रहे, वो पाकिस्तानी मीडिया से भी कोई बहुत ज़्यादा आगे की चीज़ हो गए हैं।
<laughs> हाँ,
पाकिस्तानी मीडिया तो इंस्ट्रक्शन पे काम करती है ना, ये अमेरिका के मीडिया हाउसेस इतने पावरफुल हैं, इतने स्ट्रांग हैं कि ये खुद इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं प्रोटेस्टर्स को, दू, दूसरे ग्रोहों को।
ठीक है। हम्म कि क्या करना है। जी जी।
तो ये इस हद तक आगे जा चुके हैं।
अच्छा।
ये जो सोशल मीडिया के बड़े बड़े जाइंट्स हैं, फेसबुक हो गया, ट्विटर हो गया, अब ट्विटर ने फ्लैग करना शुरू कर दिया सदर ट्रंप के।
जी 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 बिल्कुल।
अब ये इसमें अब सदर ट्रंप भी ये कह रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि हम ऐसी लेजिस्लेशन लाएंगे कि ट्विटर के ऊपर जो बेइंतहा इनके पास आज़ादियां हैं, जिसको चाहे ये ब्लॉक कर दें, शायद आपको भी ब्लॉक किया होगा, ठीक है, जिसको चाहे ये ब्लॉक कर दें, जिसको चाहे ये बात कहने की छूट दें, ये इनके पास इस तरह की आज़ादियां नहीं रहनी चाहिए।
हम्म हम्म जी जी, आजकल तो ब्लॉक ही चल रहा हूँ। हम्म जी। असल में ट्विटर का मसला ये है कि उनकी जो एल्गोरिदम है इस चीज़ को कैलकुलेट करने की, वो बड़ी मैथमेटिकल है, उसमें रैशनल नहीं है, उसमें उनके पास शायद वो ऐसे लोग नहीं हैं जो ये जज कर सकें कि इंतहा पसंद कौन है और हक़ की आवाज़ कौन बुलंद कर रहा है।
राइट,
यानी कि हम मैंने देखा है कि बहुत सारे जो लब्बैक या रसूलुल्लाह वाली तंजीम है उनके ट्विटर अकाउंट चल रहे हैं, और जो इंसानी हकूक़ की बात करते हैं उनके ब्लॉक करते हैं। तो वो सदर ट्रंप की बात किसी हद तक सही है कि they need to straighten up their affairs. तो पहली बात तो ये सही हो जाएगी। आपने जिक्र किया चाइना का, चाइना के इंटरेस्ट अमेरिका में बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन चाइना का आजकल जो तसादुम की सूरत हाल भारत के साथ चल रही है और उस पर हम देख रहे हैं कि बहुत सारे लोग इसमें गुफ्तगू भी करते हैं, बहुत सारी रियासतें इसको अब खुश भी हो रही हैं, ग़मगीन भी हो रही हैं। चाइना ने, मैं ये समझता हूँ कि अननेसेसरीली एक इशू क्रिएट करा इंडिया के बीस फ़ौजियों को शहीद करके।
और इसमें हिंदुस्तान ने एक वाइजली कैलकुलेटेड रिस्पांस और कैलकुलेटेडली इसको देखा और इसको बरता। आप इसको कैसा देख रहे हैं?
बिलाशुबा देखिए, इंडिया के लिए एक बहुत बड़ा लॉस था। चाइना की बैक स्टैबिंग, धोखाधड़ी और एग्रेसिव बदमाशाना पॉलिसी की वजह से इंडिया के 20 नौजवानों का नुकसान हुआ, उनके फैमिलीज़ के लिए लाइफ लॉन्ग सफरिंग है और ये एक ऐसा लॉस है जो नहीं होना चाहिए था, जिसका कोई तुक नहीं बनता था, क्योंकि दोनों मुल्कों की आर्मीज़ के बीच जो ट्रीटी है लद्दाख, ईस्टर्न लद्दाख के इलाके में, तिब्बत के साथ साथ जो इलाका जा रहा है और ओवरऑल जो वो पूरी की पूरी पट्टी है उसमें वो यही थी कि भाई इस तरह का एग्रेसिव हमला नहीं होगा।
जी, बदमाशी में तो कहूँ, हाँ जी, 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 तो बिल्कुल, जी, जी,
इसीलिए वहाँ पे वो पिस्तौलें, हथियार लेकर जाने की एक दोनों तरफ से इजाज़त नहीं थी।
हथियारों की, हाँ, लाइव एमुनिशन नहीं होता जी,
लेकिन जिस तरह की रॉड्स और जिस तरह के इन्होंने इस्तेमाल किए चाइनीज़ ने, ये लगता है कि प्री प्लान था सब कुछ,
हम्म कि उसको उनको डैमेज करना है, हम्म
डैमेज करना है। अगरचे ये इतलात आ रही हैं कि भारत के जवाबी फिर अटैक की वजह से चाइनीज़ भी फ़ौजी चालीस से ज़्यादा मारे गए, लेकिन वो चूँकि चाइना से ऐसा कंफर्म होने का मामला नहीं है, लेकिन मेरे नज़दीक ये स्कोरिंग का मसला नहीं है कि जी इधर कितने मारे गए उधर कितने मारे गए।
नहीं किया जी।
जिसने ये पहल की, यानी चाइना ने ये पहल की, गलत तरीके से की।
जी। जी,
अब भारत की अपोजिशन जो ये बहस चलाने की कोशिश कर रही है, ख़ासतौर पर राहुल गांधी जी, मुझे हैरत होती है कि आ, मतलब कांग्रेस पचपन साल, पचास पचपन साल डायरेक्ट हुकूमत में रहे हैं, तो वो बहुत सारे जो ट्रीटीज़ हैं वो उसके ज़िम्मेदार हैं, उनको पता होना चाहिए।
हम्म
लेकिन वो बहुत बचकाना रवैया है, वो जैसे प्रोवोक कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर मोदी और उनकी गवर्नमेंट को कि ये कोई चाइना के ख़िलाफ़ बयान दे, लेकिन वो बहुत कॉम्प्लेक्स इशू है।
जी,
चाइना और इंडिया के बीच जो तल्लुकात हैं वो इंडिया और पाकिस्तान के बीच तल्लुकात जैसे नहीं है, एक एक बहुत बड़ा फ़र्क है।
नहीं है, नहीं। और दोनों संजीदा रियासतें हैं, दोनों अपने इन मामलात को जो है बड़ा डिप्लोमेटिकली इंटरेस्ट को सामने रखते हुए फैसले करती हैं।
देखिए, भारत तो संजीदा रियासत है और रिस्पॉन्सिबल रियासत भी है। चाइना अपने मामलात में संजीदा है मगर रिस्पॉन्सिबल नहीं है, क्योंकि चाइना का जो रिकॉर्ड है सबसे ज़्यादा चाइनीज़ उनके हाथों सफ़र कर रहे हैं।
हम्म हम्म जी,
सबसे पहली मिसाल तो वो मुसलमानों के जो कंसंट्रेशन कैंप से जो सिनकियांग में बने हुए हैं वो है।
वीगर जो है बिल्कुल है जी,
आ, आप वो नाइनटीन एटी नाइन के वो तियाननमेन स्क्वायर को या, याद कीजिए।
स्क्वायर के जो मसला जी इंसान ये बिल्कुल बिल्कुल।
चाइना में कोई भी प्रोटेस्ट दो चार सौ लोगों का भी नहीं हो सकता।
जी,
फिर अभी हांगकांग में जो उनके मसाइल चल रहे हैं वो सामने, कोविड के सिलसिले में जो उन्होंने पूरी दुनिया के साथ मैस किया है, पूरी दुनिया के साथ।
जी जी इसका तो उनको जवाब देना होगा
केजरीवाल जो दिल्ली के चीफ मिनिस्टर ने दो रोज़ पहले बहुत अच्छी बात की, उन्होंने कहा, हालांकि वो भी बीजेपी के लिए अपोजिशन लीडर है, मगर उन्होंने सारे अपोजिशन लीडर से कहा कि आप इस वक्त भारत की बीजेपी सरकार मोदी जी के ख़िलाफ़ इस तरह के गैर ज़िम्मेदाराना बयानात ना दें, ये राजनीति ना करें, क्योंकि इस वक्त हमें दो चैलेंजेस हैं।
हम्म। जी।
उन्होंने कहा केजरीवाल, उन्होंने कहा एक तो हमें चाइना वायरस का चैलेंज है और दूसरा चाइना की ये एग्रेशन का चैलेंज है।
ठीक है।
इससे हम सबको एक आवाज़ बन के,
एक कौम बन के चलना है,
एक कौम बन के मुकाबला करना चाहिए। लेकिन वो भी अपनी पॉलिटिकल स्कोरिंग में जो पाकिस्तान, जो भारत का एक अपना स्टाइल है, वो unfortunately it is not right style.
मिजाज है, हाँ
मैं भारत के टेलीविज़न देखता हूँ तो बिठाए होते हैं दस दस लोग, पांच इधर के पांच उधर के, कोई बात मुकम्मल नहीं कर पाता, शाउटिंग मैच कुछ समझ नहीं आ रही होती, और वो जो मुखालिफीन होते हैं वो ऐसी बचकाना बातें कर रहे होते हैं, एक ही जुमला उन्होंने रटा होता है तोते की तरह, और बंदा या
या शाउटिंग मैच चल रहा होता है। हम्म हम्म। चाहे वो एंटी पाकिस्तान बात कर रहे हों, प्रो पाकिस्तान बात कर रहे हों, लेकिन वो मतलब किसी की समझ में आती नहीं है बात, रैशनल नहीं होता।
और रैशनल ही नहीं होता,
और फिर ये कि वो जो व्यूअर्स हैं वो भी तंग आ जाते हैं चैनल बदल बदल के कि हर चैनल पे वही चल रहा है।
वही चल,
आप अपने हमारे शोज़ के कमेंट नीचे देखें तो वो कहते हैं कि यार हमें कुछ बात तो समझ में आती है, आप जो बात करते हैं वो दिल में तो उतरती है, लेकिन जो अपोजिशन शाउटिंग मैच कर रही है, जो मीडिया शाउटिंग मैच कर रहा है, उसमें कहीं असल बात खो जाती है, गुम हो जाती है कि चाइना के साथ ये नहीं होगा कि इन्होंने हमारे बीच शहीद कर दिए तो अब हम उन पर सर्जिकल स्ट्राइक कर दें, मोदी साहब चढ़ दौड़ें, जंग का ऐलान कर दें।
एब्सोल्युटली। या
मोदी साहब ने ऐसा नहीं करना है। वो ऑफ कोर्स एक रिस्पॉन्सिबल स्टेट के बहुत बड़े हेड हैं। तो उसमें एक और चीज़ भी है कि जिस तरह से आपने मुसलमानों का जिक्र किया चाइना में, आ, पाकिस्तान और चाइना के रिलेशन आप देख रहे हैं कि वो पाकिस्तान बीच में छलांगें मार रहे हैं कि जी चाइना ने ये कर दिया, चाइना ने यूँ मार दिया। ये भी एक इररिस्पॉन्सिबल बिहेवियर है क्योंकि इसमें आपका कुछ लेना देना नहीं था, राइट। तो इन चीज़ों को अवाम, क्योंकि फिर आप अवामी मिजाज को बनाते हैं, इस अवामी मिजाज के ज़रिए ही या तो अमन पैदा होता है या इंतशार पैदा होता है। तो ये पाकिस्तान की भी ज़िम्मेदारी थी कि इस मामले से अपने आप को अलग रखते। कहते हैं ना कोई कोई बॉल खेलने वाली नहीं होती, उसको जाने दिया जाता है।
इसमें अनीस भाई मैं थोड़ा सा बात का इजाफा करना चाहूँगा। अभी तक कम अज़ कम पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर, पाकिस्तान की आर्मी के किसी रिप्रेजेंटेटिव, यही मैटर करते हैं ना पाकिस्तान में, उन्होंने अभी तक इस मसला पर कोई बयान नहीं दिया।
हाँ हाँ, नहीं दिया, अच्छी बात है जो कि
ठीक है, ये ये एक चूँकि अक्लमंदाना बात है। हालांकि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जैसे ट्रंप साहब
बोल पड़ते हैं,
मतलब Twitter पे बोल पड़ते हैं ना, तो ट्रंप साहब को तो अपना एजेंडा होता है, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बगैर एजेंडा के हाँ वो उसमें फिर काफ़ी वो आ, मतलब सुबकी होती है।
जो दिल चाहे जब कभी माइक में अलग बोल दिया। बिल्कुल।
लेकिन मुझे खुशी भी हुई और हैरत भी हुई, अभी तक कोई पता नहीं है कि अगले लम्हे ये क्या कर बैठे, कि अभी तक इन्होंने इस मसला पर बात नहीं की, सवाए शाह महमूद कुरैशी ने इनडायरेक्ट तरीके से बात की कि जी भारत अपने हमसायों के साथ अच्छे तल्लुकात नहीं रख रहा, या शीरीं मज़ारी ने एक दफ़ा बात की, लेकिन कोई ऐसी कोई सख्त बात अभी तक नहीं की, अभी तक एज ऑफ now.
बिल्कुल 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 नहीं की। जी। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, वो इनडायरेक्टली अपने ट्रोल्स के ज़रिए जो है इस मामले को
हाँ, सोशल मीडिया पे ट्रोल्स पे अब देखिए, वो तो बदकिस्मती से अब दोनों मुल्कों में एक ऐसा माहौल बन चुका हुआ है, एक ऐसी फ़ज़ा बन चुकी हुई है, और ख़ास तौर पर पाकिस्तान में वो फ़ज़ा कुछ ज़्यादा ही ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा है
कल्चर बन गया है। हाँ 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 हम्म, बिल्कुल ज़्यादा वो बा, बाकायदा उसको मतलब एक पूरी इंडस्ट्री बिठा बिठाई गई है
बैठाई हुई है, फिर फिर वो चलता है। लेकिन अब ये है कि I hope कि पाकिस्तान इस मसला पे संजीदगी का मुजाहरा करेगा, रिस्पॉन्सिबिलिटी का मुजाहरा करेगा, क्योंकि ये कोई गली मोहल्ले का मसला नहीं है, गली मोहल्ले का कोई गुल्ली डंडे का मैच नहीं है, ये ये एक बहुत कॉम्प्लेक्स इशू है।
कि नहीं? बिल्कुल नहीं है। और दूसरी बात ये भी है ना कि इससे इससे बढ़ के पाकिस्तान को जो मसले का सामना है वो कोरोना का है, पेंडेमिक का जो सामना है, जिस तरह से उसको हैंडल किया जा रहा है और जिस तरह से ये वबा पाकिस्तान में फैल रही है, यानी कि आपको रिपोर्टिंग भी नहीं हो रही जो सही तरह से। तो अब चूँकि जिक्र निकल ही आया है, तो ये जो कोरोना की जो मेजर्स हैं इसको किस तरह से आप देखते हैं कि हैंडल सही किया गया है या इसमें कोई बेहतरी के इम्कानात थे या कोई आने वाले दिनों में क्या हो रहा है?
देखिए, मैं इस पे कोई बात कमेंट करना इस इस पे बड़ा मुश्किल है, मैं फ्रैंकली आपको बता दूँ, क्योंकि पाकिस्तान के जो अपने इकनॉमिक हालात हैं वो अरसा दराज से बहुत अबतर चले आ रहे हैं, ठीक है ना।
हम्म हम्म उसमें कोरोना क्या कर लेगा और बिगाड़ लेगा। हम्म
नहीं, वो इनके पास वसाइल होंगे तो वो कुछ ये एमरजेंसी हॉस्पिटल्स बना सकेंगे, टेस्टिंग कर सकेंगे, ठीक है, वो पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट जो होते हैं वो वो ले सकेंगे।
हम्म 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 हम्म
बहुत मुश्किल हालात हैं वहाँ पाकिस्तान में। जो कोरोना को हैंडल करने की जो मेडिसिन्स हैं वो सुना है कोई मतलब बीस बीस गुना महंगी हो गई है करती है।
हम्म महंगी कर दी गई है। जी जी
तो वो वहाँ की सोसाइटी का एक मजाज है कि वो जो आ, मतलब खून निचोड़ने वाले लोग होते हैं वो किसी भी मिजरेबल सिचुएशन को भी मतलब खातर में नहीं लाते।
हम्म हम्म कैश करेंगे वो।
वो कहते हैं भाई अगर हमें फ़ायदा हो रहा है तो वो करें। ये ये एक अफसोसनाक कल्चर है, ये तो है वहाँ के कल्चर का मसला।
हाँ हम्म हम्म ठीक है।
अब जो वसाइल का और हैंडलिंग का गवर्नमेंट की सतह पर मसला है, देखिए गवर्नमेंट को वाकई ही पहले समझ नहीं आई कि कैसे करें डील करें।
हम्म
आप देख लें कि कनाडा, अमेरिका में अभी हम पहली वेव से ही गुजर रहे हैं और लगता है कि दूसरी वेव भी आ जाएगी।
हम्म जी। आएगी, बिल्कुल आएगी।
पहले हमने अमेरिका में देखा कि न्यूयॉर्क की स्टेट, पेंसिल्वेनिया, ये जो नॉर्दर्न स्टेट्स थी ये बहुत ज़्यादा इफेक्ट थी।
हम्म जी।
अब इनमें कुछ कंट्रोल होना शुरू हुआ है तो ये साउदर्न स्टेट्स में आजकल फ्लोरिडा में और उधर उधर से ये दास्तानें आ रही है वहाँ ये फैल रहा है।
जी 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 जी।
कनाडा में बड़ी मुश्किल से अब कंट्रोल होना शुरू हुआ, अभी मुकम्मल तौर पर कंट्रोल नहीं हुआ। अब, अब रीओपनिंग के बगैर दुनिया का चारा नहीं है।
नहीं है और पता चलेगा उसके बाद।
अच्छा, रीओपनिंग होगी तो उसमें एक दो महीनों बाद फिर अगर स्पाइक होता है तो फिर फिर बड़ा ख़तरा है।
सेकंड वेव आती है या कुछ होता है, फिर वो डिसीजन करना कि लॉक और अनलॉक।
तो मैं पाकिस्तान के इस सिलसिले में अगर हैंडलिंग की बात करें तो मैं ये थोड़ी सी देखिए वहाँ पॉलिटिकल जो डिसीजंस हैं वो वैसे ही इमेच्योर होते हैं, तो इस मसले को भी मैं उसी कॉन्टेक्स्ट में देखता हूँ, कोई प्रिसाइजली इस मसले को मिस हैंडल करने वाली बात नहीं है।
हम्म हम्म जी बिल्कुल।
अब आप देख सकते हैं कि कराची में ये सबसे ज़्यादा इसका पहले असर हुआ, अभी भी सबसे ज़्यादा असर है, लेकिन पंज, पंजाब में भी फैल रहा है।
हम्म जी जी आबादी भी ज़्यादा है ज़ाहिर है वो। हम्म
अच्छा, भारत हो पाकिस्तान हो, इनमें सोशल डिस्टेंसिंग
का कॉन्सेप्ट नहीं चल पा रहा, इम्पॉसिबल
ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। अगर आप लाइव खोलेंगे तो सोशल डिस्टेंसिंग हो ही नहीं सकती,
हो ही नहीं सकता क्योंकि वो कंजस्टेड।
वो इतने कंजस्टेड हैं।
हाँ।
वो मैं आज कुछ फुटेज देख रहा था, भारत के कुछ मिनिस्टर्स मुख्तलिफ जगह पे जा रहे हैं किसी और सिलसिले में, थोड़ी सी रीओपनिंग की फ़ज़ा में, तो उनके इर्द गिर्द को तीस चालीस लोग उनके ऊपर आ जाते हैं, कोई फ़ोटो खिंचवाने के लिए, कोई मतलब आ, साथ सेल्फी लेने के लिए।
तो कैसे आप डिस्टेंस करेंगे? जी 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 जी
तो सोशल डिस्टेंसिंग इतनी मुश्किल है जो पॉपुलेशन इतनी है।
हम्म जी
तो मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान की जो कोरोना के सिलसिले में मिस हैंडलिंग है किसी हद तक है, लेकिन मैं मुकम्मल ब्लेम नहीं करता।
ठीक है।
वो सर्कमस्टांसेस वहाँ पे इतने खौफनाक हैं,
हाँ वो उनकी मजबूरियाँ हैं, उसकी उस ख़ित्ते की अपनी मजबूरियाँ, जोग्राफियाई मजबूरियाँ हो या समाजी मजबूरियाँ हो, वो वो उससे आप इग्नोर नहीं कर सकते।
वो सर्कमस्टांसेस या
मैं वापस आऊँगा प्रोटेस्ट की तरफ, और हमने बात की थी कि प्रोटेस्ट हाईजैक हो जाते हैं।
जी। राइट,
कनाडा में एक वाक़या होता है जिसमें एजाज़ चौधरी एक बुज़ुर्ग हैं, उनको इसके वो उनकी तबीयत ख़राब होती है या जो भी उनके साथ नफ्सियाती मसाइल हैं, पुलिस कॉल की जाती है, उनके बच्चे या घर वाले कॉल करते हैं और वो आ, उनको गोलियां मार के हलाक कर दिया जाता है। आ, उसके बाद एक हंगामे फूट पड़ते हैं एक मामूली सतह के, जिसमें कि लोग प्रोटेस्ट करते हैं सड़कों पे। बड़ा अफसोसनाक वाक़या है। इसको आप इसके बारे में कुछ हमारे पास नॉलेज है, इन्फॉर्मेशन है, शेयर करेंगे नाजरीन के साथ।
of course of course. देखिए जो वाक़या हुआ वो इत्तेफाक से हमारे स्टूडियो के बिल्कुल करीब ही इसी मॉल्टन में ही अब एक अपार्टमेंट बिल्डिंग में रहते थे, और वहाँ पर जो ख़बरें हैं मीडिया की जो पहुँची हैं पूरी दुनिया तक, वो यही है कि वो शदीद नफ्सियाती मर्ज़ के शिकार थे और अपनी दवाई नहीं ले रहे थे, और कोई शायद एक एग्रेसिव मोड में होते हैं जैसे कि इस तरह के पेशेंट होते हैं, तो पुलिस की मदद के लिए पुलिस को बुलाया गया।
जी। ठीक है। हाइपर हो जाता है, हाँ। ठीक है।
पुलिस पहुंची, ये भी खबर है कि जब पुलिस पहुंची तो उनके हाथ में कोई छुरा वुरा था, वो एग्रेसिवली पुलिस को डील किया, पुलिस से एलेजडली मिस हैंडलिंग हुआ और वो वहाँ पे मारे गए, जो अफसोसनाक वाक़या है।
अच्छा। हम्म ठीक है। जी।
और उनके फैमिली के लोग और सब जो मोहल्ले के लोग और कम्युनिटी के लोग वो सब बाहर आए, प्रोटेस्ट शुरू हुआ, जो बड़ा नेचुरल है, मैं मैं समझ समझ समझता हूँ।
ऑफ कोर्स रिएक्शन तो आएगा।
तो वो प्रोटेस्ट हुआ। अच्छा जब तक फ्रैंकली ये इस तरह के प्रोटेस्ट ना हो, जैसे जॉर्ज फ्लॉइड का मामला होता, मैं प्रोटेस्ट उस पर भी अभी इस बात को जोड़ता हूँ, मैं उस प्रोटेस्ट के ख़िलाफ़ नहीं था, क्योंकि प्रोटेस्ट एक होना नेचुरल था, ठीक।
हम्म। जी। और ये जमहूरी रियासतों का हक है, बिल्कुल।
और जब तक ये प्रोटेस्ट ना हो तब तक हुकूमतें सुनती भी नहीं है फ्रैंकली, ठीक।
जी। आवाज़ तो उठानी पड़ेगी।
वो प्रोटेस्ट हुआ, यहाँ की मिसिसागा की मेयर ने भी अल्टीमेटली बात की, मिसिसागा ये जो पील रीजन के पुलिस के कमिश्नर हैं उन्होंने भी इस पे बात की। लेकिन उसके बाद जो सूरत हाल हमने एक और टर्न लेती देखी, वो ये हुआ कि जैसे ये मामला मुस्लिम वर्सेस मुस्लिम कम्युनिटी वर्सेस बन गया, जैसे सोसाइटी होता है।
जी। जी जी जी।
फिर उसमें कभी ये एंगल आता था कि पाकिस्तानी कम्युनिटी वर्सेस सोसाइटी बन गया।
हम्म। ठीक है।
अच्छा, हमारे नज़दीक जो रियलिटी है वो ये कि एजाज़ अहमद चौधरी और उनकी फैमिली कैनेडियन है, पाकिस्तानी ओरिजिन के हैं, ठीक है।
जी। बिल्कुल।
अब इसमें क्या रेशियल प्रोफाइलिंग की बिना पर पुलिस ने उन पर अटैक किया?
हम्म।
क्या पुलिस ने, सवाल ये है तो, क्या पुलिस के उन लोगों ने ये इस बुनियाद पर अटैक किया कि ये मुसलमान हैं या पाकिस्तानी हैं?
हम्म। या पाकिस्तानी है। हम्म।
क्योंकि अब ये प्रोटेस्ट में इस तरह की चीज़ भी शामिल हो रही है।
ठीक है ठीक है।
अगर इस बुनियाद पर उन्होंने अटैक किया तो प्रोटेस्ट में जब ये चीज़ शामिल हो रही है तो फिर तो बात समझ आती है।
ठीक है।
लेकिन अगर उन्होंने मिस हैंडलिंग की पुलिस के कांस्टेबलों ने या अफसरों ने,
जैसे कि वो दूसरी कम्युनिटीज़ के ख़िलाफ़ भी करते आए हैं, ये नहीं कि इससे पहला वाक़या हो, इससे पहले भी कई वाक़यात हुए हैं जिसमें सियाह फाम लोगों के साथ भी हुआ है।
वो कोई भी मतलब हाँ जी जी
एक बस पे एक ऑटिस्टिक बच्चे को भी उन्होंने पुलिस वाले ने मारा था। तो ये पुलिस मिसहैंडलिंग या पुलिस की जो ब्रूटैलिटीज़ हैं ये तो किसी भी रिगार्डलेस ऑफ रेस रेस चलती हैं,
जी, वो ये होता है कि मिस हैंडलिंग किसी सफ़ेद फाम के साथ भी हो सकती है।
किसी के साथ भी।
वो हमें ये देखना है कि क्या पर्टिकुलरली निशाना किसी ब्राउन फेस को या किसी मुस्लिम होने की वजह से लगाया गया, या वो उस वक्त की सिचुएशन ऐसी थी जो पुलिस से मिस हैंडल हुई और एक शहरी के साथ मिस हैंडल हुई, इररिस्पेक्टिव कि वो उनकी बैकग्राउंड क्या है, इररिस्पेक्टिव उनका फेथ क्या है।
हम्म। ठीक है, बिल्कुल, कैनेडियन, ठीक है, ठीक है।
तो ज़्यादा वाइज ये बात है कि इसको इसी कॉन्टेक्स्ट में रखा जाए।
जी।
ये प्रोटेस्ट अगर हो या इस पर बात उठे तो mishandling by police towards a citizen हो,
या।
अनटिल अनलेस ये बात प्रूव ना हो जाए कि इसमें रेशियल प्रोफाइलिंग थी।
अगर रेशियल प्रोफाइलिंग भी थी ना ताहिर साहब, तो उसमें भी पुलिस किसी भी रेस के ख़िलाफ़ कर सकती है। लेकिन अगर हम इसको सिर्फ ये कहें कि मुसलमान पाकिस्तानी और पाकिस्तानी कम्युनिटी बिफर गई, मैंने तो यहाँ के जो so called I P T V channel हैं उनके कुछ साहब को ये भी कहते हुए सुना कि अक़लियती कम्युनिटी के साथ, यानी कि हमने अपने आप को ऑलरेडी एक कॉर्नर में कर लिया है, हम अपने आप को कैनेडियन समझ ही नहीं पा रहे हैं।
होना ये चाहिए था कि आप कहते हैं कि ये एक कैनेडियन शहरी के साथ ज़्यादती हुई है और कैनेडियन इस पर बिफर गए तो तो बहुत अच्छी बात होती। लेकिन आप कह रहे हैं कि अक़लियती कम्युनिटी, यानी कि हम अब कनाडा में अपने हक़ से ही दस्तबरदार हो गए कि हम अक़लियत हैं, तो ये इस चीज़ को भी देखना है। प्लस ये कि उसको लीड कौन कर रहा है, जो मैंने बात की ना हाईजैक करने की, फैमिली लीड कर रही होती तो मैं समझता, लेकिन अब उसमें मुख्तलिफ कम्युनिटी के सो कॉल्ड इस्लामिक लीडर या मुस्लिम काउंसिल के लीडर या इमाम और इस तरह के लोग जब आके उसको लीड करने लग जाते हैं तो आप दूसरी कम्युनिटीज़ को, कनाडा में रहने वालों को क्या मैसेज दे रहे हैं कि जब हमारा कोई भी बंदा मारा जाएगा तो मौलवी साहब आके बयान देंगे हमारे।
जी। ये एक आपने इंटरेस्टिंग पॉइंट उठाया और ख़ास तौर पर उस वक्त ये बात काबिल एतराज़ बनती है जब कोई इस तरह की कैजुअल्टी में रिलीजियस मसला ना हो।
ठीक है।
ये मैं बात कह सकता हूँ, कुछ इन्फॉर्मेशन भी है कि पुलिस की वजह से जो मिस हैंडलिंग हुई, अभी हम एलेज्ड मिस हैंडलिंग कह सकते हैं क्योंकि जब तक इन्वेस्ट वो उसमें कोई रेशियल या फेथ बेस कोई मामला नहीं था।
इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं,
मैंने भी पीछे कहा था कि मैं इसकी बात जोड़ूंगा जॉर्ज फ्लॉयड की हलाकत के साथ, मैं दोबारा जोड़ना चाहता हूँ, थोड़ा सा उसमें भी नया एंगल लाना चाहता हूँ।
जी बिल्कुल,
जब वो डेरिक नामी एक पुलिस अफसर ने वो करेंसी नोटों के जाली होने के शुबे पे उसको हिरासत में लिया जॉर्ज फ्लॉयड को और उसको अपने घुटनों के नीचे मारा, तो इसमें भी दो बातें हैं कि क्या वो ब्लैक होने की वजह से वो ऐसा कर रहा था या एक अपनी तरफ से क्रिमिनल होने की वजह से ऐसा कर रहा था।
उसको हम्म ठीक या
जो कांस्टेबल ने वहां पे किया जुल्म, वो दोनों सूरतों में गलत था, ठीक है।
जी जी हाँ।
अच्छा, वहां पे अमेरिका में बिलाशुबा हिस्ट्री रही है ब्लैक के साथ रेसिज्म की, अभी भी कहीं ना कहीं पाई जाती है, ठीक है ना जी।
एक्सेसिव फोर्स इस्तेमाल की, बिल्कुल
हाँ, अभी भी कहीं ना कहीं हिस्ट्री पाई जाती है, स्टीरियोटाइप भी है, और उसमें फ्रैंकली कम्युनिटीज़ को भी काम करना पड़ता है ना।
जी, बिल्कुल बिल्कुल
ऐसा तो नहीं होता ना कि मतलब ये वन वे ट्रैफिक होती है रिलेशनशिप बिल्ड होने में, ठीक है।
हाँ हाँ ठीक।
उसमें कम्युनिटीज़ को भी जो क्रिमिनल अनासर होते हैं उनको कर्ब करने के लिए एक काम कर, और अमेरिका में वैसे ब्लैक कम्युनिटी ये काम करती है। अमेरिका में ब्लैक कम्युनिटी इस वक्त बहुत मेन स्ट्रीम का हिस्सा है, बल्कि मैं अगर अगर अमेरिका का मीडिया इस वक्त चूँकि पार्शल है बहुत, अगर इम्पार्शल हो जाए तो ज़्यादा ब्लैक्स वो इस बात को नहीं मानेंगे कि अमेरिका में रेसिज्म है, चूँकि उनको पता है कि जहां अफ्रीका से उनके आबाओ अजदाद आए हैं या जहां अफ्रीका से उनकी अपनी नस्लें आ रही हैं, वहां पर तो काले ही कालों पर सबसे ज़्यादा जुल्म करते हैं।
हम्म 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 जी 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 जी
मतलब चीन में आप काले होने की हैसियत से ज़रा ज़िंदगी गुजार कर दिखाएं, रूस में दिखाएं, आप चीन जापान में दिखाएं, मिडल ईस्ट में दिखाएं, इवन इंडिया पाकिस्तान में दिखाएं, ठीक है।
बिल्कुल, हम्म हम्म ठीक ठीक है, जी जी,
उसके बाद आप ये नहीं कह सकते कि अमेरिका में जो रेसिज्म है कोई एक्सट्रीम है।
हाँ।
अगर बाकी पूरी दुनिया के साथ आप कंपेयर करेंगे तो अमेरिका में बहुत कम रेसिज्म है, होती थी, बहुत खौफनाक होती थी, स्लेवरी रही, सब कुछ रहा, लेकिन उन्होंने सिस्टम को एड्रेस करते करते बेहतर किया है।
बिल्कुल, और इंसिडेंट्स होते हैं। हम्म हम्म बिल्कुल हम्म जी हम्म हम्म।
अभी भी है थोड़ी बहुत, ठीक है, वो हम समझते हैं।
मेरा मेरा ख़दशा ये था ना कि जिस तरह से ट्रंप की ख़िलाफ़ होने वाले प्रोटेस्ट को डी रेल करके उसका एंगल कहीं और ले जाया गया, इसी तरह से एजाज़ चौधरी साहब का जो कम्युनिटी एक्टिविटी जो कर रही है वो बिल्कुल जायज़ कर रही है। सिर्फ उसको उन्होंने ये देखना होगा कि ये भी हाईजैक ना हो जाए कहीं। वाई, मेरा क्वेश्चन फिर ये पता, why do have they have to come and lead the protest? इमाम साहब को आके क्यों ही लीड करना है? हमारे कम्युनिटी के जर्नलिस्ट क्यों नहीं लीड करते उसको? मतलब हमारी कम्युनिटी के जो एसोसिएशंस बनी हुई हैं वो क्यों नहीं आके उसको लीड करते? इमाम ने ही क्यों करना है? या वो खातून मुस्लिम काउंसिल एक एकदम से उभर आती है और आपको पता है ना यहाँ का मीडिया फ़ौरन पकड़ता है, Muslim Council of this and Peel and Muslim Council of Brampton, उसको उन्होंने फ़ौरन हाईलाइट करना शुरू कर दिया। तो इस्लामोफोबिया कौन क्रिएट कर रहा है फिर? आप इसको देखें ना, हमने मौक़े फ़राहम किए हैं इस्लामोफोबिया के, हालांकि इसकी ज़रूरत नहीं थी। एक आम सादा कैनेडियन मासूम शहरी, उसको हम ये रंग भी दे सकते थे।
देखिए, बात यह है कि आपने बात की कि इमाम या कुछ मुस्लिम ग्रोह अब इसको हाईजैक करना चाह रहे हैं। आपने कहा कि वो ज़्यादा बेहतर होता है कम्युनिटी के कुछ जर्नलिस्ट करें। ये अपनी जगह पे हकीकत है कि हमारी कम्युनिटी के, ख़ासतौर पर पाकिस्तानी कम्युनिटी के जो जर्नलिस्ट हैं वो मौलवियों से ज़्यादा ख़तरनाक हैं।
हम्म हम्म
उनका एजेंडा जो होता है वो मौलवियों से भी ज़्यादा दो धारी तलवार वाला होता है।
जी जी जी।
लेकिन इसका फ़ायदा क्या है?
मेरा कहने का मतलब है कि नॉर्मल लोग क्यों नहीं करते इसको?
जी देखिए, नॉर्मल लोगों से शुरू हुआ था, जो पहला प्रोटेस्ट मुझे याद पड़ता है, उनकी फैमिली के लोगों ने शुरू किया, जो बड़ा नेचुरल है, जो जेन्युइन है, उनकी फैमिली के लोग।
मैं सिंपल बात यूँ उस ज़बान में कहना। हम्म हम्म हम्म
अब वहाँ पे माल्टन की कम्युनिटी के जो लोग हैं, जिसमें मैं भी हूँ, मतलब मेरा मैं यहाँ काम करता हूँ, और जो लोग हैं वो सब के सब उनके साथ शामिल हों कि ये गलत हुआ है, ठीक है, सब।
हम्म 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 ये सब लोग आए बल।
उसके बाद जब मेयर मेयर मिसिसागा ने भी यकीन दहानी करवाई, पुलिस चीफ ने भी, पील पुलिस चीफ ने भी यकीन दहानी करवाई। मैं समझता हूँ उनकी ये यकीन दहानियों के बावजूद इनका प्रेशर रहना चाहिए।
जी।
किस कम्युनिटी का प्रेशर रहना चाहिए? सवाल ये है किसी मॉस्क कम्युनिटी का प्रेशर रहना चाहिए या माल्टन कम्युनिटी का प्रेशर रहना चाहिए?
जी, उसकी वजह ये है कि मैं ये चाहता हूँ कि कनाडा के तमाम शहरी, तमाम तबके के लोग इस प्रोटेस्ट में शामिल हों, पूरा कनाडा शामिल हो जाए, पूरा अंटारियो के लोग इसमें आ जाएं और एक एक ऐसी मुहिम बने कि पुलिस रिफॉर्म्स, पुलिस की जो ट्रेनिंग है, रीट्रेनिंग, उस पर असर नौ गौर किया जाए कि ये जो सेल्फ़ डिफेंस के नाम पे पुलिस वाले गोलियां मार देते हैं या एक्सेसिव फोर्स इस्तेमाल करते हैं, इस पर किस तरह से लेजिस्लेशन करके इसको काबू पाया जाए।
एब्सोल्युटली।
एक और पहलू जो आता है वो ये कि आपने मेयर मिसिसागा का नाम लिया, वो भी बहुत देर से आई, लेकिन जो हमारे पाकिस्तानी नजात कैनेडियन पार्लियामेंटेरियन है, वो तो बाद में नज़र आए, उससे पहले हमें दीगर कैनेडियंस ने इसमें आवाज़ उठा ली आवाज़। बड़े अफसोस की बात है जो कि हर वक्त बैंक्वेट हॉलों में जो है ना वो गले में हार पहन के घूमते हैं, इस मौके पे पीछे दिखाई दिए, तो ये भी एक पहलू है।
मैं ये समझता हूँ बेशक पीछे दिखाई दें वो जो पाकिस्तानी ओरिजिन के मेंबर पार्लियामेंटेरियंस या आगे आए, इट डजेंट मैटर। मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कम्युनिटी ठीक है।
आनी चाहिए थी,
कम्युनिटी से मुराद पाकिस्तानी कम्युनिटी या कोई एशियन कम्युनिटी ये नहीं है। कम्युनिटी से मुराद ये है कि जो कम्युनिटी है, जो जो सभी लोग हैं ठीक है।
जी,
जैसे ये मिसागा का वाक़या है, मिसागा में पर्टिकुलरली मॉल्टन का वाक़या है और उनकी फैमिली का आगे आना नेचुरल है, आना चाहिए और उनके साथ मॉल्टन के लोगों को शामिल होना चाहिए और वो शामिल हुए भी।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन वही जो आप वाली बात है कि वो फिर ये एक तासर बनता है कि शायद ये मखसूस ग्रुप्स के हाथों हाईजैक हो रही है। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं, जो जॉर्ज फ्लॉइड का मामला हुआ और जो एजाज चौधरी का जो मामला, उसमें बहुत फ़र्क है।
हम्म
क्योंकि अमेरिका में ये एक ब्लैक लाइव मैटर, अमेरिका से उठने वाली जो तहरीक है, जिस तहरीक के मैं ख़िलाफ़ नहीं हूँ, उस तहरीक का रंग जो है ना वो बाज़ का चेंज हो जाता है, तो उस वजह से प्रॉब्लम होती है, लेकिन वो बहुत बड़ी है।
जी, जी, बिल्कुल बिल्कुल, ठीक।
यहाँ पे ये ये जो इंसिडेंट हुआ है ये लोन इंसिडेंट है एक तरह से, चूँकि ऐसी कोई हिस्ट्री नहीं
हम्म हम्म हम्म
है कि कोई पाकिस्तानी या मुसलमानों को टारगेट बना के मारा जा रहा हो, ठीक है, ऐसी कोई हिस्ट्री नहीं है, तो इसलिए ये उसके साथ उस लेवल पे नहीं जाएगा और ना यहाँ पे कोई अब इलेक्शन होने जा रहे हैं कि वो कोई ये सियासी मामला भी नहीं बन पाएगा।
नहीं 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 नहीं, ऐसा तो नहीं है। हम्म सियासी मामला नहीं बन सकता है
और यहाँ पे जब इलेक्शन भी होते हैं तो अमेरिका की तरह के इलेक्शन नहीं होते, सादा से इलेक्शन होते हैं, यहाँ तो कंजर्वेटिव भी लिबरल की तरह होते हैं, <laughs> ठीक है ना, तो उसमें भी कोई कोई ऐसी बातचीत नहीं है।
जी, जी,
तो मेरा नहीं ख्याल कि ये उस लेवल तक जाएगा, लेकिन बहरहाल जिस छोटे लेवल पर भी है ये मामला, ये अगर कम्युनिटी का मामला रहे तो ये बहुत अच्छी बात है।
जी, ये बड़ा इंपॉर्टेंट मैसेज है और यही हम अपनी कम्युनिटी को देना चाह रहे थे। बहुत कम वक्त रह गया, आखिर में मैं ताहिर भाई एक थोड़ा सा वापस शहर कराची की तरफ जाऊंगा।
हाँ। जी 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 जी
एक वीडियो दिखाता हूँ आपको पहले कि ताकि इसका हमें कॉन्टेक्स्ट समझ में आए कि हम क्या बात करने जा रहे हैं।
ज़रूर।
तो लेट्स सी दिस वीडियो.
बात यहीं पर खत्म नहीं हुई। मुहाजिर फ्रीडम फाइटर के नाम से कराची में एक नया फितना जन्म ले रहा है। इस नई तंजीम के ताने बाने Altaf Hussain से मिलते हैं, बात करेंगे। समा के नुमाइंदे मोहम्मद अली हफीज हमारे साथ हैं। अली, ये बताइए कि मुहाजिर फ्रीडम फाइटर के पीछे कौन है, क्या मकासिद हैं इस तंजीम के?
देखिए देखिए बिल्कुल कराची में अमन को कायम करने के लिए और पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतों को कुचलने के लिए जो सिक्योरिटी इदारे मुतहर्रिक हैं, उनके मुताबिक जो उनके हुकाम है, हमारी उनसे बात हुई, उनका कहना है कि छः माह पहले लंदन के अंदर Altaf Hussain और शफ़ी बरफत की जो है मुलाकात हुई, जिसके बाद मुआहिदा हुआ कि अब जो है नया उनका एजेंडा होगा महासिंधु देश, जिसके लिए जो है वो मिलकर काम किया जाएगा। तो एम के एम लंदन ने जो है पहल की, जनूबी अफ्रीका नेटवर्क जो है उसको ये टास्क दिया, उसने महाजिर फ्रीडम फाइटर जो है वो विंग बनाया है जो कराची के अंदर बदअमनी फैलाकर, दहशतगर्दी कर कर, मासूम लोगों की कत्ले का कत्लेआम करके जो है लंदन का टारगेट पूरा करेगा। और जो लंदन को टारगेट दिया है, जो फंडिंग करें, जो हमारे सिक्योरिटी हुकाम से बात हुई है, उनका ये कहता है कि भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ जो है इस तमाम नेटवर्क के पीछे जो है माली फंडिंग और जो है सहूलतकारी हो, तमाम चीज़ें जो है वो भारत कर रहा है, भारत का खुफिया इदारा कर रहा है। और ये कौम परस्त जो है, खासतौर पे अब लंदन में बैठा हुआ Altaf Hussain हो या शफ़ी बरफत हो, इसके कारिंदे कराची के अंदर, सिंध के अंदर जो है बदअमनी फैला रहे हैं। वो चाहते हैं कि कराची गैर मुस्तहकम हो, कराची जो है उसमें बदअमनी हो, ताकि जो कश्मीर के अंदर जो है वो आवाज़ उठाई जाती है, कश्मीरियों के साथ जुल्म ज़्यादती हो रही है, जब पाकिस्तान ये मुकदमा पेश करता है तो ये मिसाल दे सके कराची और सिंध के अंदर भी जो है बदअमनी है।
सही।
अहम सूरत हाल है, सिक्योरिटी इदारे काम कर रहे हैं। अनकरीब ये जो कारिंदे हैं, खासतौर पर जो लीड कर रहा है राशिद मिनाई, तराविश, बासित काला, इसके अलावा जो दीगर नाम है वो तमाम लोग जो है उनके ताने बाने और उनके स्लीपर सेल तक सिक्योरिटी इदारे पहुंच गए। अनकरीब ये कारिंदे जो है, दहशतगर्द जो है, इनके कला कामा जो है सिक्योरिटी इदारे करेंगे। जी।
और अनकरीब ये तंजीम अपने अंजाम को भी पहुंचेगी।
ताहिर भाई, ये जो वीडियो दिखाने का मकसद ये था कि बहरहाल कुछ बदअमनी होती है शहर में और आ, लेकिन ये जो तीन चार लोग साउथ अफ्रीका में कहीं बैठे हुए हैं, पता नहीं बैठे हुए भी हैं, क्या कर रहे हैं, राशिद मिनाई, तराविश, बासित, आ, क्या इतनी बड़ी रियासत, एटमी रियासत आ, को इन तीन लोगों से इतना बड़ा ख़तरा है कि इसके लिए इतनी न्यूज़ रिपोर्टिंग चलवानी पड़ रही है, Altaf Hussain साहब बदअमनी करवाने जा रहे हैं, महाजिर फ्रीडम फाइटर के के नाम एम एफ एफ एक तंजीम है जो एग्जिस्ट तो करती है बहरहाल हमारी जो ज़राए बताते हैं, लेकिन क्या वो एक्टिवेट हो गई है? फिर सिंधु देश और महासिंधु देश की बात हो रही है, तो इसका मतलब तो ये है कि जो चैप्टर क्लोज़ कर रहे थे Altaf Hussain साहब का, वो चैप्टर अभी भी ओपन है।
देखिए, बात यह है कि पहले तो मुझे बड़ी हैरत हुई इस न्यूज़ क्लिप को देखते हुए कि Altaf Hussain साहब का नाम पाकिस्तानी टीवी चैनल पर तीन से चार मरतबा कम अज़ कम इतने मुख्तसर क्लिप में लिया गया।
चल चल गया, बिल्कुल।
वैसे तो पाबंदी है, उनके नाम पे ही पाबंदी है, ज़्यादा से ज़्यादा ये कहा जाता है कि एम क्यू एम के बानी, ठीक है ना, तो वो एम क्यू एम का भी नाम लेंगे तो लोग Altaf Hussain ही समझेंगे, चूँकि वो तो मतलब दो अलग चीज़ें नहीं हैं।
बानी। मुत्तहिदा, बिल्कुल, दो अलग चीज़ें हैं ही नहीं, हम्म
अब Altaf Hussain एक ऐसी हकीकत है कि वो आप झुटला ही नहीं सकते, आप जो मर्जी कर लें, आप उनके नाम पे पाबंदी लगाएं, कुछ करें, आप कराची का जिक्र करेंगे तो Altaf Hussain का इमेज खुद ब खुद सामने आएगा।
हम्म हाँ। हम्म आ जाएगा, हाँ हाँ हाँ
आप मतलब सिंध का जिक्र करेंगे तो उनका जिक्र सामने आ जाएगा, उनका इमेज खुद ब खुद सामने आ जाएगा।
ठीक, जी।
तो बहरहाल एक तो ये खुद ही इसको कर रहे हैं, दूसरा वो ख़बर दे रहे हैं कि मुहाजिर फ्रीडम फाइटर्स के हवाले से। आपने दुरुस्त कहा कि ऐसी हमारे पास भी जर्नलिस्टिक हैं कि ऐसे ऐसी स्ट्रगल है, मैं ये कहूँगा, ठीक है।
एम एफ एफ नाम, हम्म
लेकिन आपने जो सवाल उठाया कि क्या इतनी बड़ी रियासत इन तीन लोगों से डरी हुई है, वो तीन लोग तो ज़रा ज़्यादा हैं, वो तो एक ही शख्स से डरी हुई है, ठीक है ना, मतलब जिसका नाम Altaf Hussain है,
हिल गई है। अच्छा, जिसका नाम Altaf Hussain है। तो तवानाई पूरी अरबों डॉलर लगा दिए, पूरी रेंजर ऑपरेशन कर दिया, वो अपनी जगह मौजूद है,
वो अपनी जगह मौजूद है। जो इस वक्त भी जो सिंध की हुकूमत में शरीक हैं इनडायरेक्टली, जो वहाँ के एम क्यू एम के जो अपॉर्चुनिस्ट टोले हैं, वो भी Altaf Hussain के इमेज से जान नहीं छुड़ा सकते।
हम्म नहीं छोड़ा
आपके सामने फेडरल गवर्नमेंट और इस्टेब्लिशमेंट का प्रॉब्लम जो सिंध गवर्नमेंट के साथ चला आ रहा है, उसका मेन फैक्टर पीपल्स पार्टी है।
जी।
पीपल्स पार्टी भी एस्टेब्लिशमेंट की गोद में बैठने के बावजूद Altaf Hussain से जान नहीं छुड़ा सकते।
जी।
उसकी वजह यह है कि ये पूरी इस्टेब्लिशमेंट तीन लोगों से नहीं डरी हुई, इनको ये पता है कि इन्होंने अब तक कोई ढंग का काम किया ही नहीं जिससे ये Altaf Hussain के इमेज को वाइप कर सकें।
जी।
Altaf Hussain के नाम पे पाबंदी लगा सकते हैं, मगर टीवी एंकर बेचारे फिर भूल जाते हैं, वो उनके ख़िलाफ़ खबरें देते हुए भी चार चार पाँच पाँच बार उनका नाम लेते हैं।
जी। जी। वो बिकेगा नहीं ना, उनका शो नहीं बिकेगा जब तक उसमें Altaf Hussain का नाम नहीं आएगा।
अच्छा, Altaf Hussain का नाम आए ना आए, Altaf Hussain तो वहीं पर है।
जी।
Altaf Hussain लंदन में रहे जहाँ कहीं है, Altaf Hussain वहीं पर ही है।
कहीं भी हाँ।
वो Altaf Hussain कहीं जा नहीं रहे वो उनके असाब पे सवार हैं और होना भी चाहिए, इसलिए कि वो अल्ताफ़ साहब को जो मर्जी हम ये ये लोग कह लें, अल्ताफ़ साहब is a history in Pakistan politics and is a future in Pakistan politics, बहुत ठीक है ना जी, ठीक है, बात ये है,
जी। जी। हाँ। हम्म। History and future both. वाह। हम्म। So Altaf Hussain is the right man.
ठीक है, वो इस इस इससे मतलब ये कहाँ भागेंगे।
हाँ हाँ।
सिंध की, ख़ास तौर पर अब सिंध की जो फ्यूचर डायमेंशंस हैं वो Altaf Hussain के बगैर डिटरमिन नहीं हो सकती।
हम्म। आपने बड़ी बात की है कि सिंध की फ्यूचर डायमेंशन, यानी कि आप कुछ देख रहे हैं।
देखिए, बड़ी सीधी सी बात है ना कि ये ये उनके नाम से अपना छुटकारा हासिल नहीं कर सकते, तो जो ख़ास तौर पर हैदराबाद, सखर, ये जो जितने जिसको शहरी कोट एंड कोट इलाके कहा जाता है, ये तो मतलब इनके अंदर अल्ताफ़ जी रहे हैं, तो ये अल्ताफ़ के अंदर जी रहे हैं।
हम्म। सखर, मीरपुर ख़ास, कराची, सिंध कहते हैं। हम्म हम्म। अच्छा,
तमाम तर इनके प्रोपेगेंडे, इनकी कोशिशों के बावजूद भी।
ठीक ठीक।
तो अब Altaf Hussain से ये लोग जान छुड़ाना भी चाहें तो नहीं छुड़ा सकते।
जी।
कहते हैं कि हमने बड़ा साफ कर दिया, नाम भी उनका ख़त्म कर दिया, भाई की कोई वैल्यू नहीं है।
हम्म। हम्म।
भाई चूंकि मसाइल वहाँ के वहाँ है ना, उन मसाइल के हल की बात तो Altaf Hussain करते हैं, क्योंकि माजी में लोगों ने देखा हुआ है, उनका काम भी देखा हुआ है, उनकी बातें भी सुनी हुई हैं, और बातें तो अभी भी उनकी आती रहती हैं, हर हर रोज़ उनकी स्टेटमेंट आ रही होती है।
जी। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो लोगों को पता होता है कि भाई ये ये किसी वक्त भी शख्स कंप्रोमाइज़ कर सकता था।
हम्म।
पैसे लेने होते तो ब्रीफ केस ले लेते।
ठीक है ना, किसी वक्त भी कंप्रोमाइज़ कर सकता था, ठीक है, तो अभी भी बैठ के ये कंप्रोमाइज़ नहीं कर रहा,
हम्म, नहीं किया। हम्म, हम्म।
तो मतलब फिर फिर
इसलिए कि वो भी कुछ देख रहे हैं, वो भी कुछ सोच रहे हैं, वो भी कुछ हो रहा है।
ठीक,
हालांकि वो कत्ल इमरान फ़ारूक का लंदन में होता है, सज़ा उनको पाकिस्तान में दे दी जाती है, आ, उनको मुलजिम ठहरा दिया जाता है, उनको उम्र कैद सुनाई दी जाती है। तो ये इतनी अहमकाना बचकाना हरकतें करते हैं कि हंसी आती है बाज़ औक़ात।
एब्सोल्युटली।
तो बहरहाल यही आज था कि महाजिर फ्रीडम फ़ाइटर एक नया नाम सुनने को आया है, जो कि हमारी नॉलेज में तकरीबन साल भर से तो था और उस पर उन्होंने काम भी किया है। अब मुझे ये नहीं मालूम कि ये राशिद मिनाई, तराविश और बासित अली जो हैं इसमें मुलव्विस हैं या नहीं है, लेकिन इसका मतलब है कि एटमी रियासत अब इन तीन बंदों से बहुत खौफज़दा है, डरी हुई है और को उनको लग रहा है कि अब हमें शायद और बजट दिया जाए, बल्कि सेहत, खाने पीने सबका बजट ले लें और इन तीन बंदों के ख़िलाफ़ लग जाएं और एम क्यू एम के ख़िलाफ़ और Altaf Hussain के ख़िलाफ़ लग जाएं। लेकिन हिस्ट्री में से आप किसी को इस तरह से वाइप आउट नहीं कर सकते। यहीं तक था हमारा प्रोग्राम। अनीस फ़ारूकी को इजाज़त दीजिएगा। Have a great evening.